नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ वर्षों में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड एक अच्छे निवेश के विकल्प के रूप में उभर करके आया है और बहुत से निवेशक इस प्रोडक्ट को यानी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड क्या है उसे जानना चाहते हैं। क्या सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट किया जाना चाहिए, नहीं किया जाना चाहिए, इसके इन्वेस्टमेंट की शर्तें क्या-क्या होती हैं, इसमें पैसा कितना सुरक्षित है या underlying risk sovereign gold bond में क्या होती है। ऐसे बहुत से प्रश्न हम जब आपस में चर्चा करते हैं तो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के संबंध में उभर करके आते हैं। तो आइए दोस्तों, इन्हीं सब प्रश्नों के अराउंड आज का ये डिस्कशन, जिससे मैं आपकी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की नॉलेज को और बढ़ा सकूँ और आपको इस निर्णय तक पहुँचने में सहायता कर सकूँ कि क्या आपको सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में निवेश करना चाहिए या नहीं, इस दृष्टि से ये वीडियो आपकी सेवा में मैं सी Anoop Bhatia प्रस्तुत कर रहा हूँ। दोस्तों, आपके समक्ष सबसे पहले सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड का एक ट्रैक रिकॉर्ड रखने की कोशिश करता हूँ कि ये प्रोडक्ट अगर कोई आपको पिच कर रहा है यानी सेल करने की कोशिश कर रहा है तो आपको ये पता हो कि पिछले कुछ समय में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड ने क्या रिटर्न दिया है। ये चार्ट आपके समक्ष में रख रहा हूँ। हालाँकि भारतवर्ष में जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड 2015 से प्रचलन में, पर पिछले 3-4 सालों में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के अनेक सीरीज भारत सरकार लेकर के आई। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं रिसेंट सीरीज की बात करूँ, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड 2023-24, जो कि सीरीज 3 के रूप में दिसंबर 2023 में भारत सरकार लेकर के आई और जिसका इशू प्राइस पर ग्राम 6149 रुपीस है। अब आप इसे ऐसे समझिए कि ये 6149 अगर आप डिजिटली परचेस करते हैं तो भारत सरकार 1 ग्राम के बराबर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड, 1 ग्राम सोने के बराबर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की यूनिट आपको 6149 में ऑनलाइन परचेज में देगी। अब आप पीछे चलते जाइए कि इससे पिछला सीरीज जो सितंबर में आया था उस समय 5873 में आया था, उससे पहले 5876 था, और मैं काफी पीछे अगर चला जाऊँ 21-22 में, तो 21-22 में जो फर्स्ट सीरीज का सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड भारत सरकार लेकर के आई थी, आरबीआई लेकर के आती है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड भारत सरकार की ओर से, उस समय 4722 रुपए पर ग्राम का रेट था। अब अगर मैं 21-22 का बिगिनिंग यानी अप्रैल 2021 भी मान लूँ दोस्तों, तो आपको तब से अब तक यानी 2021-22, 22-23, 23-24 अभी खत्म नहीं हुआ, लगभग 33 मंथ्स में 130% का एप्रिसिएशन आ गया, यानी 100 रुपए लगाए थे तो वो 130 रुपए हो गए। अब आप देखते चलिए कि इससे आगे के जो सीरीज लगी, series 2, series 3, series 4, series सॉरी देन 2022-23 का सीरीज 1 2 3 एक्सेट्रा, देयरआफ्टर इसके बाद में सीरीज 4 ऑफ 22-23। तो इन सब में रिस्पेक्टिवली आपको परसेंटेज एप्रिसिएशन यहाँ देखने को मिलेगा। तो इससे किसी भी इन्वेस्टर को एक कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ साहब, एक तरीके से हम जब सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो जो गोल्ड की प्राइस में एप्रिसिएशन हुआ है आपको लगभग लगभग उतना ही एप्रिसिएशन सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में डायरेक्ट रूप में देखने को मिलेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्लाइड है जिससे हम अपने एनालिसिस की ओर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों आपके समक्ष sovereign gold bond versus physical gold का एक कंपैरिजन भी रखना चाहूँगा कि जब आप ये डिसाइड कर रहे हैं कि चलिए कहीं मैं सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में कुछ इन्वेस्टमेंट कर लूँ तो मैं फिजिकल गोल्ड में क्यों ना इन्वेस्टमेंट करूँ, या सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में ऐसा क्या फायदा है जो मुझे फिजिकल गोल्ड से ज्यादा अच्छा मिल सकता है, या क्या कोई नुकसान भी है यहाँ। ये चार्ट देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने क्लासिफिकेशन कर दिया है फिजिकल गोल्ड और सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में। अगर आप फिजिकल गोल्ड परचेस करते हैं किसी ज्वेलर से और आप इनवॉइस लेंगे तो आपको नेचुरली वहाँ पर जीएसटी एप्लीकेबल होगा, जबकि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड परचेस करते समय आपको कोई जीएसटी लायबिलिटी नहीं आएगी। दूसरा, interest income. Sovereign gold bond पर आपको interest income at the rate 2.5% per annum मिलता है, जबकि फिजिकल गोल्ड होल्ड करने पर आपको एज सच कोई इंटरेस्ट की अर्निंग नहीं होती। तीसरा, form of holding. Physical gold naturally दोस्तों फिजिकल फॉर्मेट में होता है, वहाँ सिक्योरिटीज इशू, होल्डिंग इश्यूज बने रहते हैं, कैरी करना भी अपने आप में एक रिस्की मैटर है, जबकि आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को एक पेपर फॉर्मेट में यानी सर्टिफिकेट फॉर्मेट में या डीमैट फॉर्मेट में भी होल्ड कर सकते हैं, तो कैरी करने की रिस्क यहाँ पर खत्म होती है। कैपिटल गेन ऑन सेल, अगर आप फिजिकल गोल्ड बेचते हैं तो आपको नेचुरली कैपिटल गेन देना पड़ेगा, लेकिन अगर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को आप टिल मैच्योरिटी, इस बॉन्ड का पीरियड दोस्तों 8 साल होता है, अगर आप 8 साल के पीरियड तक सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को होल्ड करते हैं तो आपको कोई कैपिटल गेन टैक्स लायबिलिटी भी नहीं भुगतनी, यानी ओवर द लॉन्ग टर्म आपका जो एप्रिसिएशन है वो और बढ़ जाता है। प्री टैक्स पोस्ट टैक्स जब आप कंपेयर करेंगे तो पोस्ट टैक्स में sovereign gold bond will be giving you better return as compare to physical gold. Making charges आप सब जानते हैं, अनलेस अगर आपने गोल्ड बिस्किट फॉर्मेट में गोल्ड होल्ड किया, अगर ज्वेलरी फॉर्मेट में होल्ड करेंगे तो वहाँ मेकिंग चार्जेस लगते हैं, जबकि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इस तरीके का कोई चार्ज नहीं है। लिक्विडिटी की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ थोड़ा सा नेगेटिव बात है कि फिजिकल गोल्ड को आप कभी भी जिस ज्वेलर से खरीदा है या किसी और ज्वेलर के पास भी लेकर के जाएँगे तो आपको तुरंत उसके बदले कैश भी मिलता है। लेकिन जब आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की लिक्विडिटी की बात करते हैं तो मैं ये तो नहीं कहूँगा लिक्विडिटी नहीं है, लेसर लिक्विडिटी है। अगर आप सरकार से ही इसे वापस से रिडीम कराना चाहते हैं तो मिनिमम 5 साल की होल्डिंग चाहिए।
Capital gain tax free holding चाहिए, होल्डिंग करानी है, capital gain tax free matter करना है तो आपको आठ साल की होल्डिंग चाहिए। हालाँकि दोस्तों, भारत में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड अब सेकेंडरी मार्केट में यानी जैसे शेयर मार्केट प्लेटफॉर्म पर भी बिकने लगे हैं, पर अभी फ्रीक्वेंसी उतनी ज्यादा नहीं है। धीरे धीरे यू विल सी कि sovereign gold bond secondary market में भी बिकेगा, तो वहाँ पर आपको ऑनलाइन बेचने की सुविधा SGB में धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। Limit on investment, sovereign gold bond के बनस्पत फिजिकल गोल्ड में आपकी इच्छा है आप जितना गोल्ड परचेज करें, जबकि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड एक ग्राम से लेकर के चार किलो पर एनम पर पर्सन द्वारा लिया जा सकता है। चार किलो तो बहुत बड़ी क्वांटिटी होती है, मुझे लगता है कि आप में, आपके मेरे जैसे व्यक्ति के लिए तो कुछ ग्राम्स भी सफिशिएंट है। Usage content, usage content naturally gold, physical gold में यूजेज कंटेंट की सुविधा है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को पहना नहीं जा सकता, इसमें उस तत्व का अभाव है। डिस्काउंटेड परचेज, फिजिकल गोल्ड तो नेचुरली आपको मार्केट प्राइस पर ही मिलता है, जबकि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड यदि आप ऑनलाइन मोड में नेट बैंकिंग वगैरह से खरीदते हैं तो आपको पचास रुपए पर ग्राम का डिस्काउंट भी भारत सरकार देती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपैरेटिव फिगर्स या कंपैरेटिव डेटा मैंने आपके सामने रखा, जो आप अगर फिजिकल गोल्ड में जा रहे हैं तो आपको हो सकता है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदने के लिए प्रेरित करे। तो I hope you will see these differences before you decide your final take on whether you are investing in SGB और इन फिजिकल गोल्ड। दोस्तों, आज के शेयर मार्केट के समय में जहाँ पर हर कोई शेयर मार्केट की ओर भाग रहा है, नेचुरली म्यूचुअल फंड्स की ओर भाग रहा है, गोल्ड वर्सेस निफ्टी का कंपैरिजन करना भी बहुत जरूरी है। और मैं एक चार्ट जो मुझे ऑनलाइन किसी सोर्स से मिला आपके समक्ष रख रहा हूँ, आप इससे कंपेयर करने का कोशिश करिएगा कि इस चार्ट में 2008 से लेकर के 2022 तक का एक कंपैरिजन किया गया है और ब्लू लाइन में आपको गोल्ड और ऑरेंज लाइन में आपको निफ्टी का एक ट्रेंड मिलेगा। तो यू कैन सी कि जहाँ से ये पर्टिकुलर गोल्ड का शुरुआत हुआ है एक तरफ और एक तरफ निफ्टी है, ठीक है। अब निफ्टी पाँच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार इस तरीके से किया है यहाँ पर, और गोल्ड दस हजार से लेकर के साठ हजार के रेट तक कंपैरिजन किया है। तो अब आप इसे इस प्रकार समझिए कि गोल्ड आपको आज की डेट में गोल्ड और निफ्टी लगभग बराबर के आसपास मिल रहे हैं, लगभग बराबर के आसपास मिल रहे हैं, यानी दोनों लगभग अपने पीक पर। और ये जो आपको गैप का जो जगह जोन मिल रहा है, यहाँ पर गोल्ड ज्यादा है और निफ्टी नीचे है। यानी जब जब मार्केट में कोई ड्रास्टिक रीजंस ऐसे आते हैं कि शेयर मार्केट गिरता है तो गोल्ड जनरली उस समय चढ़ता है। अब इसी में एक आंसर छुपा है कि अगर शेयर मार्केट में किसी प्रकार का कोई सेटबैक लगता है, बड़ा सेटबैक लगता है, तो गोल्ड आपके लिए एक सपोर्ट सिस्टम की तरह काम करता है। तो आपका लॉन्ग टर्म सिनेरियो एक अंडरस्टैंडिंग क्या है शेयर मार्केट पे? अगर आपको लगता है कि साहब शेयर मार्केट बहुत अच्छा चलने वाला है तो gold can be on a down side also. लेकिन आपको लगता है कि जियोपॉलिटिकल सिचुएशन इस प्रकार की है या मार्केट गिर सकता है, काफी अप्रिशिएट हो चुका है, तो ऐसी परिस्थिति में गोल्ड आपके लिए सपोर्ट सिस्टम की तरह से काम करता है। तो I hope my dear friends this chart would also help you to understand that whether it is better to invest in share market only or it is better to invest in gold. हाँ, मेरी एडवाइस अगर आप पूछेंगे तो मैं कहूँगा सर नेचुरली आजकल बहुत सारे इन्वेस्टर्स के पास शेयर मार्केट म्यूचुअल फंड के अलावा ऑप्शन कम रह गए हैं इन्वेस्टमेंट को ग्रो कराने के, पर आपको एक सेफर साइड अपने टोटल इन्वेस्टेबल फंड्स का एक सर्टेन परसेंटेज 10-20% गोल्ड में यानी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में भी इन्वेस्टमेंट के रूप में विचार करना चाहिए। That could be one very important understanding which I want to develop. अब दोस्तों यहाँ आपसे बात करने वाला हूँ what are the tax implications of sovereign gold bond के जीएसटी या income tax related important implication क्या है जो आपके डिसीजन मेकिंग को प्रभावित करेंगे। नेचुरली जैसा मैंने पहले डिस्कस किया कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड परचेस करते समय आपको जीएसटी नहीं देना। No tax liability in form of capital gain if held till maturity. अगर आप मैच्योरिटी तक सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को होल्ड करते हैं तो आपको कैपिटल गेन कतई नहीं देना, जो भी आपको रेट एप्रिसिएशन मिलेगा उस पर। Tax liability at the rate 20% if sold long term prior to maturity subject to indexation. अगर आप मैच्योरिटी से पहले से पाँच साल के अंदर अंदर, पाँच साल के बाद आठ साल तक गवर्नमेंट को रिडम्पशन के लिए देते हैं तो आपको 20% टैक्स लगेगा, पर इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा। इंडेक्सेशन क्या होता है? बेसिकली गवर्नमेंट इंडेक्स नंबर बताती है, समय समय पर लेकर के आती है और उनके रेफरेंस से आपकी कॉस्ट को इन्फ्लेट करती है। इससे आपको अल्टीमेट कैपिटल गेन कम निकल करके आता है टैक्सेशन के पर्पजेज से। अब अगर आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड से सेकेंडरी मार्केट में बेचते हैं, आप पाँच साल से भी पहले बेचते हैं, तो अगर आप तीन साल तक के पीरियड में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड बेच देंगे होल्डिंग के तीन साल तक, तो शॉर्ट टर्म गेन होगा, स्लैब रेट लगेगी। तीन साल बाद बेचेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म गेन होगा, वहाँ पर आपको 20% रेट सब्जेक्ट टू इंडेक्सेशन लगेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, जैसा मैंने पहले भी कहा था, जहाँ हम कंपेयर कर रहे थे गोल्ड को और सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को, कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में दोस्तों हमारे को इंटरेस्ट की भी इनकम होती है। कौन सी इनकम होती है? इंटरेस्ट की। और भारत सरकार सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड पे आपको एनुअली ढाई परसेंट का पेमेंट करती है, और ये सेमी एनुअली यानी वर्ष में दो बार आपको ढाई परसेंट की इंटरेस्ट की रेट से, ढाई परसेंट एनुअल है यानी 1.25% आपको पर हाफ ईयर इंटरेस्ट भी मिलता है, जबकि फिजिकल गोल्ड होल्ड करने पर ऐसा आपका इंटरेस्ट का कोई अर्निंग ऐसा डायरेक्टली होती नहीं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही दोस्तों, ये जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा ये इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के रूप में आपके हाथ में टैक्सेबल होगा। So I hope these tax savvy points would also be useful to you to decide whether to invest in SGB or not. दोस्तों, कुछ बेसिक फीचर समझने के बाद में कि ताकि आपका इन्वेस्टमेंट डिसीजन क्या हो, कैसे हो, उसके लिए एक इनिशियल इंफॉर्मेशन आपको दी। अब अगर कोई और क्यूरियोसिटी रखता है कि ये Anoop ji sovereign gold bond होता क्या है, basically sovereign gold bond are government security. Okay, सीधी सीधी बात है कि ये एक तरीके की सरकारी प्रतिभूति है which is denominated in grams of gold and they are substitute for holding physical gold. Investors have to pay the issue price in cash, cash यानी बैंक से भी आप देंगे, and the bond will be redeemed in cash on maturity. तो जैसे ही मैच्योरिटी होगी सीधे आपके खाते में पैसा आएगा। Bond is issued by the Reserve Bank on behalf of Government of India. ये सर एसबीआई का एक मोटा मोटी अंडरस्टैंडिंग एसबी, SGB का, सॉरी मैं एसबीआई बोल गया, SGB का एक मोटा मोटी अंडरस्टैंडिंग मैंने आपके सामने रखा। हम समझते हैं दोस्तों, who may invest in SGB, sovereign gold bond में इन्वेस्ट कौन कर सकता है? A person resident in India, यानी non resident sovereign gold bond में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। Individual, Hindu undivided family, trust, universities and charitable institution. केवल और केवल दोस्तों यही संस्थाएँ, वो भी तब जब वो रेजिडेंट होंगे, they can invest into sovereign gold bond. अब बात करते हैं any minimum and maximum limit for investment in SGB। हालाँकि मैंने पहले भी आइडिया दिया, फिर कहूँगा sir, minimum investment sovereign gold bond में जो होगा वो तो होगा 1 ग्राम का, और मैक्सिमम लिमिट है 4 kilo for an individual, 4 kilo for HUF and 20 kgs for trust and similar entities which are notified by the government from time to time. अगर आप जॉइंट में होल्डिंग करते हैं तो ये जो लिमिट होगी ये फर्स्ट पर्सन के हिसाब से लागू होगी, यानी सेकंड पर्सन अगर किसी और में, अ, फर्स्ट होल्डर बनता है तो अगेन उनके नाम पर भी 4 केजी इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम किया जा सकता है। Annual ceiling will include bond subscribe under different tranches during initial issuance by government and those purchase from the secondary market. तो ये जो एनुअल लिमिट है आपकी 4 किलो की, कई बार सरकार, जैसे इस साल अभी आप थर्ड ट्रांच देख रहे हैं जो दिसंबर 2023 में, एक फोर्थ ट्रांच और फरवरी में प्रस्तावित है, तो आप मान लीजिए 2 ट्रांचेस में इन्वेस्टमेंट करते हैं, 4 में करते हैं, तो मैक्सिमम एक साल का इन्वेस्टमेंट आपका 4 केजी रहने वाला है। तो this is how we have to understand this minimum maximum understanding.
समझते हैं दोस्तों कि ऑथराइज्ड एजेंसीज कौन होती है जिनसे आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड ले सकते हैं। Bonds are sold through offices और branches of nationalised bank, scheduled private bank, scheduled foreign bank, designated post office, stock holding corporation of India and authorised stock exchanges either directly और थ्रू देयर एजेंट. तो आप इन सब एजेंसीज से, जिसमें मैं कहूँ तो ज्यादातर बैंक, पोस्ट ऑफिस या stock holding corporation of India या इनके जो आधिकारिक एजेंट होंगे उनके थ्रू आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एक प्रश्न आपके दिमाग में ये भी आ सकता है कि अनूप जी, क्या जैसे आईपीओ में हम लगाते हैं अलॉटमेंट आता भी है नहीं भी आता, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में what is the surety of allotment? तो अगर आप बेसिक क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं, जैसे आपका पैन है और आपने अपनी केवाईसी डिटेल प्रॉपरली वेरीफाई करा दी है, आपने पेमेंट कर दिया है एज पर द स्कीम जो भी ट्रांच चाहिए उसके टाइम लिमिट में, तो श्योरिटी है कि 100% आपको सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड का अलॉटमेंट आएगा। यानी यहाँ पर लक फैक्टर जैसी बात नहीं है। अगर आप एक बार कॉल लेते हैं मुझे इन्वेस्ट करना है और आपकी सारी डिटेल्स केवाईसी वगैरह कंप्लीट है, फंड टाइमली डिपॉजिटेड है, तो you are bound to receive the allotment of SGB. अब यदि किसी के दिमाग में ये क्यूरोसिटी हो कि अनूप जी ये जो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड भारत सरकार हमें इशू करती है इसका प्राइस कैसे डिटरमाइन करती है, तो इसका भी एक आंसर है। और अगर आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड से संबंधित और भी आंसर्स ढूंढना चाहें तो मैं उनका जवाब आपको ये दूँगा कि आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की साइट पर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के FAQs का पूरा विवरण वहाँ पर है, आप वहाँ से भी अपना ज्ञानवर्धन कर सकते हैं। So the nominal value of gold bond, that is sovereign gold bond, shall be in Indian rupee fixed on the basis of simple average of closing price of gold of 999 purity published by the Indian Bullion and Jewelers Association Limited, this is IBJA, for the last 3 business days of the week preceding the subscription period. जैसे अभी 18 तारीख को जो रिसेंट हमारा दिसंबर 2023 का जो सीरीज 3 का एक बॉन्ड लेकर के आई भारत सरकार, इसके लिए उन्होंने प्राइस पिक किया 13, 14, 15 दिसंबर का क्लोजिंग प्राइस 999 प्योरिटी का, और उसके बेसिस पर इस इशू का गोल्ड प्राइस डिसाइड किया गया। ऐसा ही दोस्तों मैच्योरिटी के समय भी भारत सरकार पिछले 3 दिनों का जो प्राइस लेगी nine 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 ninety nine gold का, उसके एवरेज के बेसिस पर आपको क्या मैच्योरिटी पर वैल्यू देगी वो वैल्यू डिसाइड होगी। अब दोस्तों कुछ छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनका उत्तर आप जानना चाहेंगे या जो आपका फर्दर ज्ञानवर्धन कर सके। पहला, रिस्क फैक्टर इन्वॉल्व, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की जो मेन रिस्क है वो है उसकी अंडरलाइंग सिक्योरिटी गोल्ड। क्योंकि भारत सरकार की गारंटी है तो आपके रीपेमेंट में कोई दिक्कत नहीं है कि आपका मूल नहीं आएगा, ब्याज नहीं आएगा, वो दिक्कत नहीं है। जो रिस्क यहाँ पर है वो क्या है कि मान लीजिए आज गोल्ड चल रहा है सपोज 65,000 रुपीज पर 10 ग्राम।
यानी छह हजार पांच सौ रुपए पर ग्राम। कल हो सकता है बढ़ करके अगले तीन साल पांच साल में अस्सी हजार रुपए हो जाए, या हो सकता है घट करके फिफ्टी फाइव थाउजेंड रह जाए। तो अगर गोल्ड की कीमत में ही भारी गिरावट आ जाएगी तो आपके सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की वैल्यू भी गिरेगी। तो मुझे लगता है दोस्तों ऐसी रिस्क तो जब हम शेयर मार्केट में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तब भी हम लेते हैं, पर ये चीज जरूर कंपेयर करिए कि फिक्स्ड डिपॉजिट के कंपैरिजन में gold bond, sovereign gold bond risky है। क्यों रिस्की है? क्योंकि फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको इंटरेस्ट मिलता है पर आपका मूल सुरक्षित रहता है और इंटरेस्ट भी नेचुरली ढाई परसेंट से ज्यादा मिलता है। लेकिन सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में आप एक तरीके से गोल्ड के फ्यूचर रेट पर स्पेकुलेट कर रहे हैं या अपना दाव लगा रहे हैं। ये रिस्क को समझना जरूरी है। Can investment be made in any name of a minor? Yes sir, sovereign gold bond में आप माइनर के नाम पर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। Can sovereign gold bond be held in joint name? जैसा पहले भी चर्चा आई थी, यस सर, जॉइंट नेम पर आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। What will be the form of holding, physical और डीमैट? दोनों तरीके से आप सर्टिफिकेट फॉर्म में भी होल्ड कर सकते हैं और डीमैट फॉर्मेट में भी होल्ड कर सकते हैं। मैं डीमैट फॉर्मेट को होल्ड करना कंपैरेटिवली अच्छा मानता हूं क्योंकि फिजिकल फॉर्म घूम सकता है, पर डीमैट फॉर्मेट में तो एक बार आपके डीमैट में सिक्योरिटी आ गई तो वो आपके लिए सेफ है और हमेशा आपके लिए हैंडी है। How the maturity proceeds will be credited? जिस खाते की डिटेल आपने दी है खरीदते समय उसी खाते में दोस्तों पेमेंट आएगा। Whether early redemption is allowed? पांच साल का पीरियड होने के बाद आप भारत सरकार से अर्ली रिडम्पशन की रिक्वेस्ट लगा के रिडम्पशन ले सकते हैं और उससे भी पहले लेना है तो सेकेंडरी मार्केट में SGB बेचना है। Can SGB use to avail further loan facility? Yes sir, sovereign gold bond को आप सिक्योरिटी के रूप में रखकर इसके अगेंस्ट लोन भी ले सकते हैं। In whether nomination allowed? Yes sir, sovereign gold bond में नॉमिनेशन फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है। नॉमिनेशन का फायदा क्या है कि अगर एक्स व्यक्ति ने से 10 लाख के सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड लिए और अपनी वाइफ को नॉमिनी किया तो किसी परिस्थिति में उन व्यक्ति का अगर देहांत होता है तो बिकॉज उनकी नॉमिनी उनकी वाइफ है तो वो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड का मैच्योरिटी उनकी वाइफ के हाथ में अपने आप चला जाएगा। She will be entitled to receive sovereign gold bond maturity. So this is also a good feature in sovereign gold bond. दोस्तों जैसे कहते हैं हीरा है सदा के लिए, मैं कहता हूं कि गोल्ड भी सदा के लिए ही होता है। यानी हमने ऐसे रेयर चांसेस देखे हैं जहां गोल्ड सिग्निफिकेंटली गिर गया हो। हाँ, आप ये जरूर महसूस करेंगे क्योंकि gold is a scarce resource, इसलिए बढ़ती जनसंख्या, घटते संसाधनों में या गोल्ड के सोर्सेज भी लिमिटेड होने की वजह से गोल्ड का भाव निश्चित रूप से बढ़ना तय है। हाँ, ग्लोबल पोजीशन जब भी आर्थिक समृद्धि आएगी विश्व में, गोल्ड के भाव स्टेबल रहेंगे या गिरेंगे, और जब विश्व में वैश्विक समस्याएं रहेंगी तो गोल्ड के भाव बढ़ने की संभावना ज्यादा रहेगी। ये एक इंपॉर्टेंट टेक मैं यहां पर लास्ट में देते हुए इस बात को यहाँ पर इस तरह से फिनिश करना चाहूँगा कि मेरी राय ये रहेगी दोस्तों कि आप अपने इन्वेस्टेबल फंड्स का एक परसेंटेज जो आप तय करें, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, गोल्ड बॉन्ड में, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। So with this suggestion I am ending my discussion here. Thank you very much for being with me with this video being more than 20-21 minutes. Thank you my dear friends, wishing you all the best. Have safe investing, have good investing. जय हिंद।